Hello friends, good morning, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, करंट अफेयर की सुबह सात बजे की क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज डेट है एक फरवरी। एक फरवरी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, आगे आप लोग समझ जाएंगे किस लिए मैं कह रहा था। और आज से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं उन सभी को हमने आज की क्लास में कवर कर लिया है, इसलिए क्लास को एंड तक देखिएगा, प्रत्येक क्वेश्चन को समझ के बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। प्रत्येक क्वेश्चन को आपको पूरी व्याख्या के साथ समझाया जाएगा। और साथ ही साथ पुरानी क्लासेस अगर आपने ना देखी हो, पहली बार चैनल से जुड़े हो तो पुरानी क्लासेस को देखकर अपने नोट्स बनाना तैयार कर लीजिए। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन आपके सामने देखिए, केंद्रीय बजट 2020-21 संसद में कब पेश किया जाएगा? तो दोस्तों केंद्रीय बजट जो है वो अब नियम चेंज कर दिए गए हैं। 2017 के बाद से बजट जो है वो पेश करने की डेट को बदल दिया गया था। तो आप सभी लोगों को मालूम होगा कि केंद्रीय बजट जो है आपका 2020-21 का ये 1 फरवरी को संसद में पेश किया जाएगा। इसके पहले आपकी जो आर्थिक समीक्षा की जाती है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। इकतीस तारीख यानी कि कल से आपका संसद का सत्र प्रारंभ कर दिया गया था और आज आपका ये संसद में बजट पेश किया जाएगा, जो कि कौन पेश करेगा? वित्त मंत्री। वित्त मंत्री कौन है? श्रीमती निर्मला सीतारमण जी वित्त मंत्री हैं। और उसके बाद उनके जो सहायक राज्य वित्त मंत्री हैं वो हैं अनुराग ठाकुर। ये दोनों लोग मिलकर के केंद्रीय बजट को पेश करेंगे। उससे संबंधित जो भी क्वेश्चंस बनेंगे वो आपको कल की क्लास में कवर कराए जाएंगे। इसके पहले दोस्तों 2017 के पहले देखिए क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं। फरवरी के अंतिम सप्ताह में बजट पेश किया जाता था। और दूसरी चीज़, बजट जो था अलग-अलग, रेल बजट अलग और जो आपका आर्थिक बजट, वित्त बजट जो होता था उसको अलग पेश किया जाता था। लेकिन इसके बाद से अरुण जेटली जी ने ये नियम को चेंज कर दिया था और उन्होंने पूरे कंप्लीट बजट को एक साथ पेश करते हुए 1 फरवरी की डेट निश्चित कर दी थी। अगला आपका सेकंड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने कोरोना वायरस को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया? तो दोस्तों कोरोना वायरस की गंभीरता को देखते हुए जिस प्रकार से वो अलग-अलग देशों में लगातार फैल रहा है और कई देशों में लगभग 18 से 20 देश ऐसे हैं जहां पर कोरोना वायरस से पीड़ित मरीज देखने को मिले, तो इसकी वजह से इसे ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया, ताकि जो गरीब देश हैं यानी कि जहां पर इतनी ज़्यादा सुविधाएं नहीं हैं वहां भी कहीं ये वायरस ना फैल जाए। इसकी दृष्टि से देखते हुए किसने इनमें से देखे जल्दी से, डब्ल्यू एच ओ ने। बहुत बढ़िया, डब्ल्यू एच ओ ने ये कदम उठाया और इन्होंने डब्ल्यू एच ओ ने जो इसको कोरोना वायरस को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया। कोरोना वायरस जो है चीन से फैला है और लगातार ये चीन में भी इसके मामलों में वृद्धि देखने को मिल रही है। लगभग 230 के आसपास व्यक्तियों की वहाँ पर मृत्यु हो चुकी है। इसके बाद अन्य देशों में भी कई मरीज देखने को मिले हैं। तो दोस्तों इसके अलावा अगला क्वेश्चन आपका बनता है, यूएन का मुख्यालय कहाँ पर आपका? तो ये आपका न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क में क्या किसका? यूएन का है। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय आपका जिनेवा में यानी कि स्विट्जरलैंड में है। किसका? डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय, याद रखिएगा world world health organisation. UN है आपका यूनाइटेड नेशंस यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ, और ये आपका हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, विश्व स्वास्थ्य समूह इस नाम से। अगला यूएनईपी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है। यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम पर्यावरण कार्यक्रम से संबंधित है और इसका मुख्यालय आपका नैरोबी। नैरोबी कहाँ पर है? ये आपका नाइजीरिया में स्थित है, नैरोबी वहाँ पर स्थित है। और नाटो देश जो हैं इनका मुख्यालय ब्राज़ील के ब्रुसेल्स में है। ये आपका उधर साइड नॉर्थ अटलांटिक महाद्वीप की तरफ से देशों का समूह है, लगभग 29-30 देश इसमें शामिल हैं, इतना ही याद रखना है आपको। अगला थर्ड नंबर क्वेश्चन है, world games athlete of the year 2019 का अवार्ड किस खिलाड़ी को दिया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका वर्ल्ड गेम्स के द्वारा जारी किया जाने वाला अवार्ड है। और मेन अवार्ड इस अवार्ड की बात ये होती है कि ये अवार्ड जो वोटर्स होते हैं, वोट किए जाते हैं, वोट के आधार पर निश्चित किया जाता है कौन बनेगा world athlete of the year. तो चारों नाम आपके सामने हैं, इनमें से जो कि इस वर्ष की 2019 की world health world glow athlete of the year चुनी गई हैं वो है Rani Rampal. Indian hockey team की कप्तान हैं और वर्तमान समय में कप्तान बनी हुई हैं और इनको अभी पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था, पद्मश्री अवार्ड दिया गया था इनको। वर्तमान समय का जो इस समय का अवार्ड दिया गया है world athlete of the year का अवार्ड, वो रानी रामपाल को दिया गया, भारतीय हॉकी खिलाड़ी हैं। और इसका दूसरे नंबर पर स्टेनिस होरुना, ये यूक्रेन की खिलाड़ी हैं, इनको मिला है। तीसरे नंबर पर रिया स्टेन है। और पिछली वर्ष 2018 की बात करें तो मारिया चर्नोवा और एक लोगों ने और मिलकर के संयुक्त रूप से ये, ये अवार्ड जीता था, फर्स्ट प्राइज इनको मिला था। साथ ही साथ बात करते हैं अवार्ड की वोट्स की, तो इस वर्ष रानी रामपाल को सर्वाधिक एक लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ पंद्रह करके कुछ वोट मिले हैं। पिछली बार इनको एक लाख चौवन हज़ार वोट मिले थे, तो इनसे कई ज़्यादा वोट इस बार रानी रामपाल जी को मिले। बहुत बहुत शुभकामनाएं उनको, इसी प्रकार से आगे बढ़ते रहें और अपने देश का नाम रोशन करती रहें। अगला आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, संप्रीति 9 सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास हाल ही में किन दो देशों के मध्य शुरू हुआ? तो दोस्तों संप्रीति एक सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास है जो कि अलग-अलग देशों के साथ होने वाले प्रशिक्षण अभ्यास होते हैं, अलग-अलग स्थानों पर इनको दोनों सेनाओं के, दोनों देश की सेनाओं के मध्य सामंजस्य के लिए बनाया जाता है, स्टार्ट किया जाता है। तो दोस्तों सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास के अंतर्गत इसका नाम है संप्रीति नाइन, ये नौवां संस्करण है और ये कहाँ पर हो रहा है? तो ये आपके मेघालय में। कहाँ पर है दोस्तों? मेघालय में ये गे-, ये सैन्य प्रशिक्षण चल रहा है। किन दो देशों के मध्य है, जल्दी से देखिएगा। तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन है, बांग्लादेश और भारत के मध्य संप्रीति नाइन सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास चल रहा है। नौवीं बार हो रहा है इसलिए नाइन लगा हुआ है और मेघालय में ये प्रशिक्षण अभ्यास चल रहा है। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, याद रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि कल मैंने आपको यूपी टेट की जो आंसर की आई है, संशोधित आंसर की आई है, उसके बारे में पूरी अपडेट दे दी थी। अब आप पूरे अच्छे मन से लग जाइए, सात फरवरी को आपका, अ, रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद उम्मीद करते हैं कि जो चार हज़ार वैकेंसीज आ रही हैं उनकी आपकी तैयारी प्रारंभ हो जाएगी, नोटिफिकेशन जल्द ही जारी हो जाएगा। तो अभी से तैयारी में लग जाइए। डेली के daily current affair, last six month की पूरी करंट अफेयर आपको रट लेनी है। बिल्कुल तीस से चालीस अंक आपके हंड्रेड परसेंट यहीं से कवर होंगे। जो करंट अफेयर रट लेगा वही सबसे आगे निकल जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसी के आधार पर अपनी पूरी तैयारी करते हुए पुरानी क्लासेस को जरूर देखते रहिएगा। अगला आपका फाइव नंबर क्वेश्चन है, ऑस्कर गेस्ट सेगमेंट में ऑर्केस्ट्रा की अगुवाई करने वाली महिला का क्या नाम है? तो दोस्तों ऑस-, ऑस्कर के अंतर्गत एक गेस्ट सेगमेंट यानी कि जो विशिष्ट अतिथि होते हैं उनके लिए ऑर्केस्ट्रा का आयोजन किया जाता है। ऑर्केस्ट्रा बन-, का, को बुला करके वहाँ पर प्रस्तुतियाँ की जाती हैं। तो इस ऑर्केस्ट्रा की अगुवाई पहली बार महिला कर रही हैं। कौन कर रहा है? पहली बार एक महिला कर रही हैं, उनका नाम है आइमर नून। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ये एक आयरिश लेडी हैं, आयरलैंड की निवासी हैं और ये बहुत बढ़िया कंपोजर एंड सिंगर के रूप में जानी जाती आइमर नून। इनको ऑस्कर गेस्ट सेगमेंट में ऑर्केस्ट्रा का प्रमुख बनाया गया, अगुवाई करेंगी। बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। फाइव क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। चलिए बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। आर्थिक समीक्षा दो हज़ार उन्नीस बीस, इससे एक दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको मिलेंगे। भारत में भोजन की थाली का अर्थशास्त्र को क्या नाम दिया गया? तो दोस्तों भो-, भारत में, अ, आर्थिक समीक्षा हर वर्ष की जाती है, उसमें भोजन की थाली को अर्थशास्त्र यानी कि किस आधार पर, अ, गरीब को खाना मिल रहा है, शाकाहारी मांसाहारी, क्या उसका एक रेट निर्धारित किया जाए, इन सभी को देखते हुए भोजन की थाली का अर्थशास्त्र इसका नाम दिया गया है। और इसे हम किस नाम से इस वर्ष जान रहे हैं, क्या नाम इस वर्ष दिया गया है, तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन है थाली, थालीनॉमिक्स, इस नाम से जानते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट नया क्वेश्चन है, बिल्कुल सटीक क्वेश्चंस आपको कवर कराए जा रहे हैं। अगला सेवन नंबर क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 में बताया गया कि वित्त वर्ष 2021-22 में देश की जीडीपी ग्रोथ कितना रहने के अनुमान है। देश की जीडीपी ग्रोथ अगले एक वर्ष में, पूरा एक वित्त वर्ष यानी कि अब से प्रारंभ होकर अगले फरवरी मार्च तक जो इसकी जीडीपी ग्रोथ होगी हमारे देश की वो कितनी होगी लगभग। तो ये जो आर्थिक सर्वेक्षण के अंतर्गत आंकी गई है, डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। 6% से 6.5% ये आंकी गई है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके जिनमें भी इकोनॉमिक्स वगैरह आती है ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन भी आपका आर्थिक समीक्षा से संबंधित क्वेश्चन है। तो इनके अनुसार विश्व बैंक द्वारा कारोबारी सुगमता श्रेणी में भारत ने 2019 में किस स्थान पर स्थान ग्रहण किया, कौन सा स्थान भारत को मिला है, 2019-20 की समीक्षा के आधार पर आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन आपके सामने पहुंच गए, जल्दी से देखिए। यहाँ से आपके 100% यानी कि जितनी भी हमने आपको अभी तक रैंक पढ़ाई है वो आपको ज़रूर याद रखनी है, 2-3 अंक आपके ज़रूर वहाँ से बनेंगे। तो दोस्तों 63वीं रैंक है, कितनी रैंक है, 63वीं रैंक है कारोबारी सुगमता छः श्रेणी के अंतर्गत, याद रखिएगा। और इसके बाद जो 2014 में रैंक थी वो 142 थी, ये भी याद रखना है। 63वें नंबर पर 2019 में रैंक बनी हुई है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं 9 नंबर क्वेश्चन पर। जीडीपी की दृष्टि से दुनिया की टॉप 10 अर्थव्यवस्थाओं में भारत की अर्थव्यवस्था किस स्थान पर है? तो दोस्तों टॉप 10 अर्थव्यवस्थाओं की बात करें, जो आ, सबसे बड़े-बड़े अर्थव्यवस्था वाले जीडीपी वाले देश हैं, उनमें भारत का स्थान जो है इस व, इस समय 5वें नंबर पर है। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके साथ ही साथ बताया जा रहा है कि 2022 तक इसको आगे ले जाकर 5 ट्रिलियन की इकोनॉमिक्स बनाना है और थर्ड नंबर को क्रॉस कर देना है। वर्तमान समय में स्थिति ये है, आगे समय आएगा तब पता लगेगा क्या ये अपने इस लक्ष्य को प्राप्त कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। इनको बहुत बहुत शुभकामनाएं, जल्द से जल्द इसी प्रकार की अन्य उपलब्धियों को हासिल करते रहें ताकि देश का नाम रोशन होता रहे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। 10 नंबर क्वेश्चन है। प्रत्येक क्वेश्चन आपको पूरी व्याख्या के साथ कवर कराते हैं। अगर आपको पसंद आ रहा तो एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्लासेस कैसी लग रही, लाइक भी करते रहिएगा। अगला क्वेश्चन है, थिएटर आर्टिस्ट संजना कपूर को किस देश के विशेष सम्मान से सम्मानित किया गया? संजना कपूर शशि कपूर जी की संबंधित हैं और ये थिएटर आर्टिस्ट हैं, प्रसिद्ध हैं और इनको एक विशेष सम्मान से सम्मानित किया गया। किस देश का वो सम्मान है? तो इसका आपका देखिए जल्दी से बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्रांस, फ्रांस के एक सम्मान है, ऑर्डर ऑफ आर्ट करके सम्मान को जाना जाता है और इस सम्मान से सम्मानित किया गया संजना कपूर जी को। बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले इलेवन और अंतिम क्वेश्चन पर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, भारत ने किस देश में फंसे नागरिकों को निकालने के लिए एक विशेष विमान भेजा है? तो दोस्तों अभी आपने कोरोना वायरस की बात की थी, कोरोना वायरस से संबंधित कई स्टूडेंट्स हैं, कई कारोबारी हैं, कई लोग हैं जो कि चाइना में, चीन में इस समय फंसे हुए भारतीय लोग हैं। तो इन लोगों को निकालने के लिए भारत ने एक विशेष विमान को कहाँ भेजा है? चाइना भेजा है, ताकि वहाँ से उन सभी लोगों को निकाला जा सके, जल्द से जल्द इस प्रक्रिया को पूर्ण किया जा सके। तो ये दोस्तों आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, चाइना भेजा गया है विशेष विमान, याद रखिएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अब बात करते हैं कल जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, उसके बाद आपको मिलेगा आज का प्रश्न, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इसके पहले आपको बता दें दोस्तों, सीटेट की आपकी तैयारी एकदम अच्छे ढंग से पाँच जुलाई की कराई जा रही है। डेली आपको क्लासेस मिलती हैं शाम को पाँच बजे, जिसमें हम लोग कवर करते हैं पेडोगॉजी के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को, चैप्टर्स को। अब आपकी क्लास लगातार चलती रहेगी, बस आपको देखना है कि आपको तैयारी करनी है। अगर करनी है आपके आपके किसी जानने वाले को तो उसके साथ ज़रूर शेयर करिएगा। प्रत्येक क्वेश्चन को पूरी व्याख्या के साथ समझाते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं ताकि आपके 120 प्लस अंक की अभी से पूरी तैयारी कराई जा सके। अगला कल का क्वेश्चन है आपका, देखिए जल्दी से, इसरो के निदेशक हमने आपसे पूछा था, तो ये के सिवान है। के सिवान जी जो हैं ये इसरो के निदेशक हैं और वर्तमान समय में जितनी भी इसरो से संबंधित कोई भी कार्य होता है तो उसके प्रमुख यही होते हैं, क्योंकि निदेशक का जो पद होता है सबसे ऊंचा पद होता है। इसरो का मुख्यालय आपका बेंगलोर में है, याद रखिएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, यूएन के अंतर्गत आता है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, आपको मालूम होगा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। जल्दी से अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा। क्लास पसंद आ रही हो तो उसे लाइक करिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करके कमेंट बॉक्स में आंसर देना मत भूलिएगा। दोस्तों डेली सुबह सात बजे क्लासेज आपको प्रॉपर वे में मिलती रहती है। इनकी पीडीएफ आप मेरे Teligram Group से डाउनलोड कर सकते हैं। जुड़े रहिए, तैयारी करते रहिए। All the best, thank you दोस्तों।